समुंदर में भारी भर कम माल वाहक जहाजों को चलाने के लिए एक दिन में कितना फ्यूल लगता होगा और ये फ्यूल टैंक माल वाहक जहाजों में कहा और कितना बड़ा होता है चलिए जानते हैं कि दिमाल वाहग जहाज एक दिन बिना रुके चलता है तो ये 400 से 500 किलोमीटर की दूरी आराम से तैकल लेगा। वहीं इतने बड़े जहाजों को चलाने के लिए 1 लाख हर्स पावर का डीजल इंजन लगा होता है। और ये एक दिन में ही 1 लाख लीटर से भी ज़्यादा फ्यूल खतम कर देता है। जिससे एक माल वाहग जहाज एक साथ 2 लाख टन उठा कर 40 किलोमीटर परती घंटा की स्पीड से तैर सकता है। और पानी में जहाज का संतुलन बनाये रखने के लिए फ्यूल टेंक आम तोर पर जहाज के निचले भाग में होता है। जिसकी छमता 2 लाख टन से भी ज़्यादा होती है। इतने बारी बर कम होने के बाद जाज पानी में क्योंने डूपता जानेंगी तिसी दूसरे वीडियो में तब तक के लिए सस्क्राइब और फालो करें।